नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपके साथ हरिओम यदुवंशी, कृष्णा कोचिंग सेंटर की तरफ से। आज मैं दोस्तों आपको ले आके आया हूं औसत ज्ञात करने का आसान तरीका। तो देखिए दोस्तों, आज मैं आपको बहुत बेस्ट तरीका बताऊंगा और आप आसानी से औसत ज्ञात कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, मैं क्वेश्चन स्टार्ट करता हूँ कि सात क्रमागत संख्याओं का औसत बीस है, सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करें। सात क्रमागत संख्याओं का औसत बीस है, सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करें। तो हमने सात लिख ली, सात कॉलम बना लिए। तो औसत जो होता है वो मध्यमान होता है हर चीज़ का। तो हमने देखो बीस लिखा, क्या लिखा दोस्तों, बीस, ठीक है ना। अब बीस क्या है हमारा, यहाँ एवरेज है बीस, ठीक है। तो संख्याएं सात है ना, तीन इधर रह गई, तीन इधर, ये मध्यमान है। तो बीस से अगली संख्या कौन सी आएगी, इक्कीस, बाईस, तेईस, पीछे हट जाएंगे उन्नीस, अठारह, सत्रह, सात संख्याएं हो गई। तो इसमें आप आसानी से बड़ी संख्या बता सकते हो। तो बड़ी संख्या कितनी हो गई दोस्तों, तेईस। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, चार क्रमागत सम संख्याओं का औसत नौ है, सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करें। तो आराम से हम चार संख्याएं लिखेंगे, एक, दो, तीन और चार। जो औसत होगा वो चारों के मध्यमान होगा, तो औसत जो है नौ है दोस्तों। अच्छा, अब नौ है लेकिन पूछ रहा है सम संख्या, तो नौ से अगली सम संख्या कौन सी होगी, दस, और दस से अगली बारह होगी। लेकिन सबसे बड़ी पूछ रहा है तो हम आराम से बता देंगे सबसे बड़ी संख्या होगी हमारी बारह। अगला क्वेश्चन है, चार लगातार आने वाली सम संख्याओं का औसत सत्ताईस है, सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करो। तो चार लगातार, चार लगातार <clears throat> दोस्तों, तो हमने चार कॉलम खींच लिए, चार डंडे खींच लिए, ठीक है दोस्तों, चार। अब हमने कहा जो चारों में मध्यमान होगी औसत सत्ताईस, तो सत्ताईस लिख लिया। अब मुझे सम है, तो सत्ताईस से अगली कौन सी होगी, अट्ठाईस, और अट्ठाईस से अगली सम कौन सी होगी, तीस। तो और इधर पीछे हटेंगे तो छब्बीस और चौबीस, तो ये सारी संख्याएं सम हैं। और सम संख्या पूछ रहा है तो सबसे बड़ी कौन सी हो जाएगी, हमारी हो जाएगी तीस, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। अगला क्वेश्चन है, छः क्रमागत विषम संख्याओं का औसत बत्तीस है, सबसे छोटी संख्या ज्ञात करें। तो छः संख्याएं लिख ली हमने, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। तो औसत लिखा हमने पहले इकतीस लिखा, कितना लिखा दोस्तों, इकतीस। तो अब इसमें जो औसत दिया है वो बत्तीस दिया है, तो मध्यमान मानते हैं हम, तो बत्तीस आगे इससे बढ़ेंगे हम, क्रमागत है ना, तैंतीस, फिर तैंतीस से आगे बढ़ेंगे हम पैंतीस, पैंतीस से आगे बढ़ेंगे सैंतीस, क्योंकि क्रमागत विषम संख्या है। इधर आ जाएंगे, दो घटा दिया, बत्तीस में से एक घटा दिया, कम कर दिया, तो इकतीस, इकतीस विषम है। फिर आगे दो घटाएंगे, फिर उनतीस विषम, फिर सत्ताईस। तो सबसे छोटी संख्या होगी इसमें आपकी सत्ताईस, सबसे छोटी पूछ रहा है ना दोस्तों, तो आराम से आसानी से बता सकते हैं हम, सत्ताईस हो जाएगा। पंद्रह संख्याओं का औसत बयालीस है, प्रत्येक संख्या में सत्रह घटा दिया जाए तो नया औसत ज्ञात करो। दोस्तों हम ये हमेशा ध्यान रखते हैं कि औसत में अगर संख्या में हम जितना जोड़ेंगे उतना ही औसत बढ़ जाएगा, अगर घटाएँगे उतना ही घट जाएगा, गुणा करेंगे उतना ही गुना हो जाएगा, अगर भाग देंगे तो उतना ही अनुपात में घट जाएगा। तो देखो दोस्तों, पंद्रह संख्याओं का औसत कितना था? बयालीस, ठीक है। हमने प्रत्येक संख्या में सत्रह घटा दिया तो आसान सी बात है कि सत्रह कम हो जाएगा औसत, बयालीस में सत्रह घटा दिया, सीधा कितना आ गया आंसर हमारा, जो औसत है वो हो जाएगा पच्चीस घट के। अगला क्वेश्चन है, तीस संख्याओं का औसत एक सौ बत्तीस है, प्रत्येक संख्या को ग्यारह से भाग दिया जाए तो प्राप्त नया औसत ज्ञात करो। तो एवरेज निकालना है हमको, तो एक सौ बत्तीस है। अब प्रत्येक संख्या को ग्यारह से भाग दे रहे हैं तो उसी अनुपात में घट जाएगा, ग्यारह से भाग देंगे, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह से फिर दो बचा बाईस हो गए, ग्यारह दूनी बाईस, तो नया एवरेज हो जाएगा बारह। अगला क्वेश्चन है, पाँच आदमी के समूह का औसत वजन छप्पन किलोग्राम है, एक नए व्यक्ति के आ जाने पर समूह के औसत वजन में दो पॉइंट फाइव के जी की वृद्धि हो जाती है, नए आदमी का वजन ज्ञात करो। वेट ऑफ मैन, हम नए आदमी का वजन ज्ञात करेंगे तो कैसे, टोटल का था छप्पन, तो छप्पन तो हमारा एवरेज है ही है। अब जो नया व्यक्ति आया वो कितना बढ़ा रहा है, तो पाँच व्यक्ति थे, एक नया आ गया तो व्यक्ति हो गए छः, छः हो गए, अब ढाई एवरेज बढ़ रहा है, दो दशमलव पाँच के जी बढ़ रहा है, तो इसकी गुणा कर लिया, पच्चीस छक्के पचास, पंद्रह सौ आ गया, ये पंद्रह आ गया, पंद्रह और छप्पन जोड़ लेंगे आराम से हम, इकहत्तर हो जाएगा आराम से आंसर हमारा, ठीक है। तो जो नया आदमी आया उसका जो वेट है वो इकहत्तर किलोग्राम हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि क्वेश्चन है, तेरह व्यक्ति के औसत वजन साठ के जी है, एक नए आदमी के आ जाने पर समूह के औसत वजन में वन पॉइंट फाइव के जी की कमी हो जाती है, तो नए आदमी का वजन ज्ञात करो। तो हम वही काम करेंगे, जो एवरेज है सबका साठ है। अब तेरह व्यक्ति थे, एक और आगे चौदह हो गए, अब कमी कितने हुई वन पॉइंट फाइव की, इसकी मल्टीप्लाई कर लेंगे आराम से, इक्कीस आया, एक साठ में से इक्कीस घटा दिया, कितना बचा उनतालीस, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, सात आदमी के समूह का औसत वजन में एक अस्सी किलोग्राम के नए आदमी के आ जाने पर दो किलोग्राम की वृद्धि हो जाती है, तो सात आदमी के समूह का औसत वजन ज्ञात करें। तो यो हम देखते हैं कि आदमी कितने वजन का आया, अस्सी का आया, ठीक है। अब वृद्धि हो रही ना, तो आदमी सात थे तो एक और बढ़ गया आठ हो गए, तो आठ दूनी सोलह, उतना ही हम घटा देंगे, ठीक है। जो वृद्धि हो रही है वही घटा देंगे, तो अस्सी में से दो अट्ठे सोलह हो गया, सोलह घटा देंगे चौंसठ, तो सबका जो औसत हो गया वो चौंसठ किलोग्राम हो गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, सोलह आदमी के समूह का औसत वजन सत्तर किलोग्राम है, एक आदमी के स्थान पर एक नए आदमी के आ जाने पर समूह का औसत जीरो पॉइंट फाइव के जी की कमी हो गई, नए आदमी का वजन ज्ञात करो। वही तरीका है कि सबका वो जो वेट है औसत वो सत्तर है। अब सोलह व्यक्ति थे, ठीक है ना दोस्तों, तो एक नए आदमी के आ जाने पर कमी हो गई जीरो पॉइंट फाइव के जी की, तो सोलह गुणा जीरो पॉइंट फाइव आठ हो गया, और सत्तर में आराम सत्तर माइनस एट सिक्सटी टू बचेगा, तो जो औसत हो गया नया वो सिक्सटी टू हो गया। अगला क्वेश्चन है हमारा, दस आदमी के समूह का औसत वजन एक अस्सी किलोग्राम है और एक आदमी के स्थान पर एक नए आदमी के आ जाने पर समूह के औसत में ज़ीरो पॉइंट फाइव के जी की वृद्धि हो जाती है, नए आदमी का वजन ज्ञात करें। तो आदमी यहाँ उतने ही रहे जितने गए उतने ही रहे, ठीक है। तो क्वेश्चन है हमारा एवरेज था वो अस्सी था, ठीक है, तो ज़ीरो पॉइंट फाइव के जी की क्या हुई, वृद्धि हुई। तो व्यक्ति हमारे उतने ही रहेंगे जितने थे, दस पाँच पचास, पाँच हो गया, पाँच और अस्सी पचासी, ठीक है। इस तरह का आराम से आप सवाल क्वेश्चन कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। और ये एक क्वेश्चन और देख लीजिए, time and speed and distance, हम एवरेज स्पीड निकालते हैं हम टोटल डिस्टेंस बटे टोटल टाइम्स। क्वेश्चन है कि एक आदमी ए से बी तक 20 किलोमीटर पर हावर की चाल से जाता है तथा वापस बी से 30 किलोमीटर, बी से ए तक 30 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से आ, वापस आता है, तो उसकी औसत चाल याद करो। नॉर्मल तरीका हमने लिखा, ए की चाल लिखी और बी की चाल लिखी, इनका एलसीएम लिया बीस और तीस का, वो साठ आया, हमने बीस का साठ में भाग दिया थ्री बार गया, और तीस का साठ में भाग दिया टू बार गया, और टोटल हमने यूनिट देखी फाइव यूनिट हो गई। अब हम क्या करते हैं दोस्तों, इसमें जो टोटल जो एलसीएम आता है, ठीक है ना दोस्तों, वही हम उसको दोगुना कर लेते हैं, ठीक। साठ का दोगुना कितना हो गया एक सौ बीस, और पाँच के हिसाब से इसका एवरेज हो गया चौबीस पंजे एक सौ बीस, तो यहाँ से इसको भाग दे दिया तो ये आ गया चौबीस किलोमीटर पर हावर्स, ठीक है। ऐसे देखो एक क्वेश्चन और देखिए, एक आदमी ए से बी तक बीस किलोमीटर पर आवर की चाल से जाता है तथा बी से ए तक तीस किलोमीटर पर आवर की चाल से वापस आता है तथा वह फिर वापस ए से बी तक चालीस किलोमीटर पर आवर की चाल से जाता है, उसकी औसत चाल बताइए। वही काम किया, बिल्कुल सेम आसान तरीका है, ए का क्वांटिटी लिखा, बी का लिखा और सी का लिखा, ठीक है। और एलसीएम आया एक सौ बीस आया, तो यहाँ भाग दिया, बीस छंग एक सौ बीस, तीस चौक एक सौ बीस, चालीस तिया एक सौ बीस, टोटल यूनिट आई तेरह। और अब हम क्या करेंगे, वही काम का तिगुना कर लेंगे, ये तीन लोग हैं ना, थ्री टाइम्स गया है, आया गया आया गया, तो एक सौ बीस गुना तीन बटे थर्टीन, टोटल यूनिट थर्टीन हो गई, तो ये आया तीन साठ बटे तेरह या सत्ताईस सही नौ बटे तीन किलोमीटर पर हावर्स, ये इसकी स्पीड हो गई, ठीक है। नमस्कार दोस्तों, thank you, बहुत धन्यवाद। हमारी अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसके लिए शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और हमारे इस बेल आइकन को दबाएं, जिससे हमारे आगे की वीडियो मिलते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।